Kolkata में डॉक्टर रेप और मर्डर केस के बाद से बंगाल में डॉक्टरों का आक्रोश थमने का नाम नहीं ले रहा है। देश भर में डॉक्टरों की ओर से सुरक्षा की मांग को लेकर आंदोलन चल रहा है। बंगाल में डॉक्टरों के काम पर नहीं जाने से मरीजों की हालत खराब हो रही है। धरना-प्रदर्शन और विरोध अभी तक अस्पतालों में चल रहा है। बंगाल की ममता सरकार भी हालात को काबू कर पाने में असफल साबित हो रही है। आखिर स्थिति इतनी बेकाबू कैसे हो गई? ममता सरकार की ओर से आखिर कहां चूक हो गई? डॉक्टर से रेप कांड को दबाने की कोशिश। आरजी कर मेडिकल कॉलेज के अस्पताल में डॉक्टर से रेप और हत्या की घटना को कोलकाता पुलिस ने दबाने की कोशिश की। पीड़िता के माता-पिता का आरोप है कि अस्पताल प्रशासन ने उनसे बेटी के आत्महत्या करने की बात कही थी। जांच में बरती गई लापरवाही। पुलिस की ओर डॉक्टर रेप कांड की जांच में लापरवाही बरतने की बात कही गई है। ममता सरकार में पुलिस की ये करतूत कई सवाल खड़े करती है। पुलिस पर सबूतों को मिटाने का भी आरोप लगा है। पीड़िता की डायरी से भी किसी ने छेड़छाड़ की। बेटी की जान के बदले मुआवजे पर भड़के माता-पिता। ममता सरकार ने डॉक्टर से रेप हत्या के मामले में 10 लाख मुआवजे की घोषणा की तो माता-पिता आहत गए। पिता ने कहा कि सरकार मुआवजा न दे, बस बेटी को न्याय दिला दे। घटना स्थल पर सबूत मिटाने का काम। सेमिनार हॉल में डॉक्टर का शव मिला था, लेकिन घटना के बाद एक और साथी चिकित्सक प्रदर्शन कर रहे थे तो दूसरी तरह घटना स्थल पर निर्माण कार्य शुरू कर दिया गया। ऐसे में सबूतों को मिटाने के लिए ऐसा करने का आरोप लगाया गया है। प्रिंसिपल पर कार्रवाई के बदले नई तैनाती। ममता सरकार ने इतनी बड़ी घटना के लिए जिम्मेदार मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल संदीप घोष को इस्तीफा देने के बाद उनको कोलकाता नेशनल मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल ट्रांसफर कर दिया। इसे लेकर सरकार चौतरफा घिर गई। ममता सरकार ने डॉक्टरों की हड़ताल पर नाराजगी भी जताई थी। ममता ने कहा था कि डॉक्टरों की हड़ताल और गैर जिम्मेदाराना कदम से मरीजों को दिक्कत हो रही है। इससे डॉक्टरों का गुस्सा और भड़क गया था। कोलकाता पुलिस की सरकार ने की सराहना। जिस कोलकाता पुलिस पर प्रदर्शनकारी डॉक्टर सबूतों को मिटाने और जांच में लापरवाही करने का आरोप लगा रहे हैं, ममता सरकार उसी की तारीफ कर रही थी। इससे जनता में उनके प्रति नाराजगी और बढ़ गई।